बोजप्री गायक और अभिनेता दिनेश लाल यादम निरहुआ पुद्वार को भाजपा में शामिल हो गए भारते जन्ता पार्टी के सदस्ता ग्रहन करने के बाद उन्होंने अपने साथियो संग मुखे मत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात के दिनेश लाल यादम भोजप्री फिल्मों के बेहदी फेमस गायक हैं जियां और वह सबसे सफल भोजप्री कलाकारों में इसे एक माने जाते हैं जिनमें 2015 में पांच बॉक्स आफिस पर लगातार सफलताएं हासिल की दिनेश लाल यादम निरहुआ बिग बॉस के शो में भी जा चुके हैं बता दे आप सबी लोगों को दिनेश लाल यादम गाजीपुर के छोटे से गाउं टंडवा के रहने वाले हैं उनको उत्तर परदेश शरकार का सर्वोच सम्मान यश भारती से सम्मानित किया जा चुका है परख्याद बिरहा गायक विजय लाल यादव दिनेश लाल यादव के बड़े भाई हैं भोचपरी अलबम निरहुआ बस टल रहे से उनको आपार सफलता मिली वहीं भोचपरी स्टार रवी किशन से भी इस बार लोग सबाचना लडने की चाषजट आई है सियासी गलियारों में चर्चा है कि निरहुआ आजमगड और रवी किशन को गुरखपूर से भाजबाचना लड़ा सकती है हाली में भोचपिरी सुपरस्टार रवी किशन ने मोधी सरकार की फिर से वापसी का अईलान किया वहीं उसका गए वीडियो भी वाल वलो रहे हैं जिसमें वह कह रहे हैं कि इस बार भी मोधी सरकार की कोही चुनाओं जिताएंगे पिल्मिया दसे प्रियां का कि इपो